इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं स्वर्गीय श्रीमान सेठ माणिकलाल उगरचंद शाह एवं स्वर्गीय श्रीमती विमल श्री माणिकलाल शाह की पुण्य स्मृति में पुत्र पुत्रवधू पौत्र पौत्री बेटी दामाद एवं समस्त शाह परिवार।
ओम नमः सिद्धेभ्यो। नमः श्रीवर्धमानाय निर्धूतकलिलात्मनि सालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते यद्विद्यादर्पणायते। पंच परमेष्टि भगवान की, देवाधिदेव 1008 भगवान शांतिनाथ स्वामी की, परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनि महाराज की, परम पूज्य मुनि श्री सुप्रभ सागर जी महाराज की। ज्ञान के समान संसार में कोई सुख नहीं और अज्ञान से बड़ा कोई दुख नहीं। लेकिन ज्ञान वही है जो ज्ञान हमारे आत्म कल्याण के लिए कार्यकारी है और वह ज्ञान सम्यक ज्ञान ही हो सकता है। ऐसे उस सम्यक ज्ञान की प्राप्ति का परम पूज्य मुनि श्री सुप्रभ सागर जी महाराज ने हमें सम्यक समाधान के माध्यम से वह अनूठी विधा प्रदान की जो निश्चित ही हमारे मन के विकल्पों को दूर करके और हमारे अज्ञान को मिटाने वाली है और हमारे ज्ञान को सम्यक की ओर ले जाने वाली वह अनूठी विधा समीचीन विकल्पों का सम्यक समाधान प्रारंभ करते हैं। और आज के पहले विकल्प के लिए विदिशा मध्य प्रदेश से श्रीमती ज्योति जैन महाराज श्री के चरणों में बारंबार नमोस्तु निवेदित करते हुए अपना समीचीन विकल्प रख रहे हैं कि महाराज श्री, जीव के दानांतराय कर्म का तीव्र उदय होने के कारण वह दान देने की प्रबल इच्छा होने होते हुए भी दान नहीं कर पाता, तो उसे क्या पुरुषार्थ करना चाहिए? एवं जिस व्यक्ति का पुण्य का उदय होता है फिर भी वह अपना धन दान नहीं कर पाता, तो उसे किस कर्म और कौन सी गति का बंध होता है? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
ओम नमः सिद्धम। परम पूज्य आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की।
श्री सुप्रभ सागर जी महाराज की जय।
जीव के साथ कर्मों का हमेशा ही उदय अनुदय क्षयोक्षम आदि आदि लगा ही रहता है, क्योंकि जीव संसारी अवस्था में कर्मों के आश्रय बंध आदि के निमित्त से ही प्रेरित होते हुए अपने जीवन को व्यतीत करता है। जहाँ दान अंतराय कर्म का तीव्र उदय होता है, वहाँ जीव तीव्र इच्छा होने पर भी कहीं न कहीं दान देने के लिए समर्थ नहीं हो पाता या दान देने की इच्छा होने पर भी दान दे नहीं पाता। वहाँ नियम से जीव को पुरुषार्थ करने की आवश्यकता है उस दान अंतराय कर्म के क्षयोक्षम को व्यवस्थित करने के लिए, और दान अंतराय का दान अंतराय कर्म के क्षयोक्षम को व्यवस्थित करने के लिए आचार्य भगवंतों ने बहुत सारे कारण बताए, पर उन सभी कारणों में विशेष कारण अगर कोई है तो दान देने वालों की बहुत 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 खुले दिमाग से, खुले हृदय से प्रशंसा करना। माना कि दान देने की शक्ति होने पर भी दान दे नहीं पा रहे हैं, वहाँ पक्का है कि तीव्र दानांतरय कर्म का उदय है और उस दानांतराय कर्म के क्षयोक्षम को प्राप्त करने के लिए जो दान दे रहा है उनकी प्रशंसा करना। साक्षात व्यक्ति दान दे नहीं पा रहा है, जो दे रहा है उनके लिए डायरेक्ट नहीं सही, कम से कम इनडायरेक्ट रूप से सहयोग करा देना, ये भी दानांतराय कर्म के क्षयोक्षम के लिए उस तीव्र उदय को कम करने के लिए कार्यकारी निमित्त बन सकता है। ये विशेष ध्यान रखने योग्य बात है कि जब तक दान कर्म के विषय में या दान अंतराय कर्म के क्षयोक्षम के विषय में बोध नहीं है, तब तक जीव कितना ही कैसा ही पुरुषार्थ कर ले वह उसमें सफल हो नहीं सकता। इसलिए जो दान दे रहा है उन दान देने वालों के पुण्य की प्रशंसा कर लेना, उनके दान की वाहवाह कर लेना, दान के लिए सहयोग कर लेना, जितनी शक्ति है उतनी शक्ति से दान कर लेना। नहीं भी शक्ति है तो जैसे आहार दान का अगर विषय आता है तो प्रतिदिन तीन कम नौ करोड़ मुनिराजों में से जो छठे गुणस्थानवर्ती मुनिराज कुछ करोड़ कहे गए हैं, उनकी प्रतिदिन अनुमोदना करना कि सभी निर्ग्रंथ मुनिराजों के आहार निरंतराय हो जाए, उनको निरंतराय दान देने वाले दाता मिलते रहे, ऐसी भावना करने से भी दान अंतराय कर्म का क्षयोक्षम बढ़ सकता है। रही बात जिनके पास साधन है, दान अंतराय कर्म का क्षयोक्षम भी है, धन दौलत भी है, पर फिर भी वो दान नहीं दे रहे हैं, वे कहीं ना कहीं तीव्र लोभ कषाय के उदय के कारण से ही अपने उस चंचला लक्ष्मी का धन का उपयोग दान आदि कार्यों में नहीं कर पाते हैं। इसलिए ये अवश्य समझे, वहाँ भी तीव्र लोभ कषाय के उदय के कारण से जीव कहीं न कहीं आने वाले समय में पाप कर्मों को ही प्राप्त करता है। आचार्य भगवान तो बहुत कठोर शब्द उनके लिए कहते हैं, जिनके पास धन है, संपत्ति है, दान देने की शक्ति है, पर फिर भी वो दान नहीं देता है, उनके लिए आचार्य भगवंत डाकू या चोर की ही उपमा देते हुए कहते हैं कि जैसे डाकू दूसरे की धन को लूटता है, वैसे ही वह धनवान व्यक्ति, पैसे वाला व्यक्ति स्वयं की ही स्वयं के साधन होने पर भी स्वयं की ही चोरी शुभ भावों से, शुभ कार्यों से करता है। इसलिए नियम से वह आने वाले समय में दुर्गति को ही प्राप्त करने वाला होता है और पाप को ही प्राप्त करने वाला होता है, पाप कर्मों का ही वह आश्रयबंध करता है। क्योंकि जब तक मिला हुआ धन सदुपयोग नहीं किया जाएगा, यानी सत्पात्रों को दान के रूप में नहीं दिया जाएगा, तब तक पुण्य का पुण्य की प्राप्ति, पुण्य का आश्रयबंध नहीं होगा। और पुण्य का आश्रयबंध नहीं है तो कहीं ना कहीं पाप का आश्रयबंध वहाँ पर नियम से चल रहा है। इसलिए आने वाले समय में दुर्गति का विशेष करके अगर दान देते समय या दान दे, देने की शक्ति होने पर दान नहीं दे पा रहे हैं, वहाँ मायाचारी का नियम से आश्रय बंद होगा और मायाचारी कषाय तिर्यंच गति में ले जाएगी। लोभ कषाय है वह अन्य दुर्गति को भी देने वाली हो सकती है, जैसे देव दुर्गति कही जाती है, भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिष आदि देव दुर्गति को भी देने के लिए निमित्त बन सकता है। ऐसे पाप कर्मों के निमित्त से तिर्यंच, नरक और देव दुर्गति रूपी गतियों को प्राप्त करते हुए पाप कर्मों को प्राप्त कर लेना, अगली पर्याय में दरिद्री भिखारी अवस्था को प्राप्त कर लेना, क्योंकि वर्तमान में होने पर भी देने की इच्छा नहीं है, ऐसे जीवों के साथ ऐसे पाप कर्म और दुर्गति के रूप ही कर्मों का आश्रयबंध हुआ करता है, जो कि आपके लिए सम्यक समाधान से।
महेंद्र जैन बड़ा गांव, अध्यक्ष श्री सिद्ध क्षेत्र आहार जी से अगले समीचीन विकल्प के लिए हमारे सामने।
नमोस्तु महाराज। पूज्य गणेश प्रसाद जी वर्णी द्वारा यहाँ 1936 में एक विद्यालय चालू किया गया था, जो अभी सतत रूप से बढ़िया चल रहा है। यहाँ निःशुल्क बच्चों को शिक्षा दी जाती है और आपसे ऐसी आशीर्वाद चाहते हैं तथा मार्गदर्शन चाहते हैं कि ये विद्यालय भविष्य में भी इसी तरह अच्छा और अच्छा रूप लेके चले, ऐसा हमें निर्देशन दें।
गणेश प्रसाद वर्णी जी ने जो आहार जी ही नहीं अपितु अनेक स्थानों में जो ये गुरुकुल आदि व्यवस्थाएं बनाई है, वह वास्तव में बहुत श्लाघनीय प्रशंसनीय ही कार्य है। वर्तमान में जितने भी विद्वान वर्ग, पंडित वर्ग, अ, समाज को प्राप्त है, वह कहीं न कहीं इन विद्यालय, इन गुरुकुलों से ही प्राप्त हुए हैं। उनकी ही ये धरोहर है कि उन्होंने उस समय में, उस विपरीतता में अगर वह पुरुषार्थ नहीं किया होता और ऐसे गुरुकुल या आश्रम या ये विद्यालय आदि नहीं स्थापित किए होंगे तो शायद आज, अ, ना वास्तव में जो विद्वान परंपरा सामने दिख रही है या जो कुछ भी धर्म के लिए, अ, एक सहयोग मिल रहा है वह किसी प्रकार से नहीं देखने में मिलता। और ये भी बात समझने योग्य है कि उन्होंने तो अच्छा कार्य चालू किया ही किया, पर उनको आने वाले समय में बरकरार रखने के लिए मात्र बुजुर्ग पीढ़ी को ही नहीं अपितु युवा पीढ़ी को भी धर्म से, इन धर्म आयतनों से, धर्म की व्यवस्थाओं से आदि से जोड़ते हुए कहीं ना कहीं उनको, अ, इस बात का बोध कराने की आवश्यकता है कि आप जैसे बुजुर्गों ने कई वर्षों तक, अ, इस व्यवस्थाओं को संभालते हुए, क्षेत्र हो चाहे गुरुकुल आदि की व्यवस्था हो, विद्यालय आदि की व्यवस्था हो, बिल्कुल जिम्मेदारी से निभाने का पुरुषार्थ किया। बिल्कुल ऐसा ही पुरुषार्थ आने वाली को भी, आने वाली पीढ़ी को भी सौंपने, अ, सौंपने की आवश्यकता है। सौंपने का मतलब मात्र अधिकार ही नहीं अपितु अधिकारों के साथ उनको अपने कर्तव्यों का भी बोध कराने की आवश्यकता है, क्योंकि देश के विभिन्न प्रांतों से, अ, आहार जी जैसे क्षेत्रों में बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं और उनकी जो निःशुल्क व्यवस्था की जाती है वह व्यवस्थापकों की भी जिम्मेदारी है और मात्र व्यवस्थापक ही नहीं अपितु मैं पूरे देश के, अ, उन एक-एक समाज के व्यक्तियों के लिए अपील भी करना चाहता हूँ कि अगर आप समय पर सहयोग नहीं करोगे तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं ये गुरुकुल परंपरा, ये विद्यालय परंपरा समाप्त होती रहेगी। आज हर कोई माता-पिता भी भौतिक शिक्षा प्रणाली के चक्कर में, आ, वह बहुत कुछ दिखाने के चक्कर में कॉन्वेंट आदि तो भेजने के लिए तैयार है, पर जहाँ धर्म की शिक्षा, संस्कार, आ, धर्म आयतन आदि की सुरक्षा आदि के अभिप्राय से जो ये विद्यालय गुरुकुल आदि चलाए जाते हैं, उसमें म-, समाज के बच्चों को, समाज के उन बच्चों को और सभी को वहाँ विशेष करके सहभागिता, किसी को पढ़ने के रूप में, जिनके पास धन है उनको धन के रूप में, जिनके बच्चे पढ़ने योग्य है उनको वहाँ पढ़ने भेजने के निमित्त से, जो इनसे और कुछ करना जानते हैं वह व्यवस्था के रूप में किसी न किसी प्रकार से, जैसे आज तक बुजुर्गों ने सहयोग किया है ऐसा ही सहयोग करने की आवश्यकता है। क्योंकि मात्र व्यवस्था और धन से काम नहीं होगा, पढ़ने वाले बच्चे ही नहीं होंगे, माता-पिता भेजने ही तैयार नहीं होंगे, तो किसी प्रकार से व्यवस्थापक और दान देने वाले दातार कार्यकारी नहीं हो सकते। इसलिए समाज के प्रत्येक सदस्यों से पास पहुंचते हुए आप जैसे बुजुर्गों को ये निवेदन करने की आवश्यकता है कि ये गुरुकुल मात्र और मात्र आ, समाज के लिए चलाया जा रहा है, क्योंकि जैसे पुराने बुजुर्गों ने निर्लोभ वृत्ति से ये कार्य किया है, ऐसे आने वाली पीढ़ी को भी निर्लोभ वृत्ति से ही और मात्र एक जुनून जैसा गणेश प्रसाद जी वर्णी जैसे कई जीवों में छाया हुआ था और मात्र पढ़ाई के जुनून के ही पीछे उन्होंने इतने बड़े-बड़े कार्य किए हैं। ऐसे ही समर्पण भावों के साथ व्यवस्थापक दानदातार के साथ-साथ समाज के प्रत्येक घटक को, प्रत्येक व्यक्ति को अपनी संतान, अपने बच्चों को कुछ-कुछ समय के लिए ही सही पर पढ़ाई के लिए ऐसे गुरुकुल आदि में भेजने की आवश्यकता है। तभी दोनों हाथों से काम होगा, एक हाथ से काम नहीं होगा। पढ़ने वाले बच्चे, पढ़ाने वाले टीचर भी समर्पण भाव के साथ, व्यवस्थापक भी और देने वाले दातार भी पूर्ण रूप से पुण्य में सहयोग करने के लिए पुरुषार्थ करने की आवश्यकता है। तभी ये जो कार्य गणेश प्रसाद जी ने प्रारंभ किया था, वो वर्णी जी का कार्य आने वाले समय में भी ऐसे ही चिरकाल जीवंत और जयवंत होता रहेगा। यही आशीष के साथ आपके लिए सम्यक समाधान।
वीरेंद्र जैन आहर जी सिद्ध क्षेत्र से अगले समीचीन विकल्प के लिए।
नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी, हमारे प्रश्न है कि जब किसी अनुष्ठान के समय कोई रक्षा सूत्र या जनेऊ पहनाया जाता है श्रावक को, तो वो उसी अनुष्ठान तक के लिए सीमित रहता है या कि उसके बाद भी उसको पहना जा सकता है। कुछ लोगों का कहना है कि वो अशुद्ध हो जाता है, अभिषेक भी करना पड़ता है, पूजन भी करना पड़ती है। तो ये समाधान शंका हमारी है, महाराज जी समाधान देने का कृपा करें।
जो विधान, अनुष्ठान आदि के समय में रक्षा सूत्र बांधने की परंपरा है, ये कोई तात्कालिक परंपरा नहीं है, अपितु ये बहुत प्राचीन परंपरा है। और ये विशेष बात समझने योग्य है कि वर्तमान में कोई जीव कुछ भी कहे, पर ये अवश्य समझना कि मंत्रों के द्वारा ये एक सुरक्षा सूत्र ही नहीं, अपितु जीवों के लिए, व्यक्तियों के लिए बहुत बड़ा सुरक्षा कवच प्रदान किया जाता है।
जो प्रतिष्ठाचार होते हैं उनको आगम में आज्ञा प्रदान की है कि वे गृहस्थाचार है, प्रतिष्ठाचार है, विधानाचार है। वे मंत्रों के द्वारा आपको, आपके जीवन को, आपके परिवार को वह सुरक्षा सूत्र के द्वारा सुरक्षित करते। पर तथाकथित वर्तमान में ये पता नहीं कौन सा भूत जीवों को चढ़ा है कि वह धागा अशुद्ध हो जाता है, फिर अभिषेक कैसे किया जाए। अगर ऐसा है तो panchkalyanak आदि में जो धागा पहनाया जाता है मुख्य पात्रों को, जनेऊ भी पहनाया जाता है, तो क्या प्रतिदिन रोज नया जनेऊ, रोज नया सुरक्षा सूत्र, रक्षा सूत्र पहनाया जाता है? बिल्कुल नहीं जाता। फिर छः दिन अगर लगातार वही चलता है तो महीनों महीनों जब तक वह टूट नहीं रहा है, खराब नहीं हो रहा है, तब तक उसका प्रयोग करने में आगम के परिप्रेक्ष्य में किसी भी प्रकार से कोई दोष नहीं है। हाँ, ये अवश्य ध्यान रखें, सोलह बदलते समय जो धागा है, जो जनेऊ है, उसको गीला करते हुए ही पुनः वस्त्र बदले जाए। अगर माना कि धोखे से वह हाथ में पना, पहना हुआ रक्षा सूत्र, कलावा या जनेऊ गीला नहीं किया है और वैसे ही धोती बदल ली है तो तो वह अशुद्ध माना जाएगा, वहाँ पर दोष लगने की संभावना है। पर आगम के परिप्रेक्ष्य में ये अवश्य समझे, ये कोई तात्कालिक व्यवस्थाएं नहीं है, अपितु ये त्रैकालिक व्यवस्था जो आगम के प्रमाण ग्रंथों से प्राप्त होती है, चाहे श्रावकों का जनेऊ पहनना हो, चाहे हाथ में कलावा सुरक्षा कवच के रूप में सुरक्षा या रक्षा सूत्र क्यों ना हो, वह आगम के प्रमाण से ही परिपूर्ण है। इसलिए ये विकल्प करने की आवश्यकता नहीं है कि प्रतिदिन विधान हो गया तुरंत निकाल दो। सुरक्षा रक्षा सूत्र मात्र विधान के लिए ही नहीं है, अपितु वह मंत्रों के द्वारा मंत्रित किया हुआ कार्य है, वह जीवन भर पहने तो भी कोई दोष नहीं है। पर ये मैं पुनः कह दूं, वह पहना हुआ धागा, पहना हुआ जनेऊ गीला करते हुए ही उसकी शुद्धि होती है। शुद्धि का मतलब ज़रूरी नहीं है कि सभी पदार्थों की शुद्धि एक सी होती है। अगर सर्वथा ऐसा है तो दिगंबर मुनिराज पिच्छी कमंडल का सदैव प्रयोग करते हैं। फिर पिच्छी तो वे शौच के स्थान पे भी ले जाते हैं, कमंडल भी ले जाते हैं, फिर तो वो उनको तो उस पर कभी उसका स्पर्श भी नहीं करना चाहिए था। पर ये ध्यान रखें, प्रत्येक वस्तु की शुद्धि भिन्न भिन्न प्रकार से कही जाती है। पिच्छी को जैसे ही वे शुद्धि करके आते हैं, गीला हाथ करके पिच्छी के ऊपर से घुमा देना वायु शुद्धि, धूप दिखा देना अग्नि शुद्धि, कमंडल को ऊपर से बाहर से अंदर से स्वच्छ कर लेना, धूप में रख लेना, ये उस कमंडल की पिच्छी की शुद्धि हो जाती। बिल्कुल ऐसे ही श्रावकों के लिए भी अनेक प्रकार की शुद्धि का व्याख्यान किया गया है। तो जो हाथ में पहना हुआ सुरक्षा धागा है, रक्षा सूत्र है, जनेऊ है, वह गीला करने से ही उसकी शुद्धि हो जाती है। ये आगम प्रमाणों से समझने की आवश्यकता है। इसलिए ये, अ, विकल्प ना करे कि अगर पहना रहे तो उसमें भगवान का अभिषेक करते हुए आहार देते समय अशुद्धि हो रही है क्योंकि अशुद्ध स्थानों पे पहने जाते हैं। ये अगर ऐसा ही तर्क है तो मैं उस उन लोगों से पूछना चाहता हूँ, फिर जो आपने सोने की अंगूठियाँ पहनी है, हाथ में बड़े-बड़े ब्रासलेट और बड़े-बड़े गहने पहने हैं, वो तो पूर्ण रूप से आप अशुद्ध स्थानों में भी पहन के जाते हो। घड़ी पहनकर, अ, भगवान का अभिषेक कर रहे हो, सोने चांदी के जहीरे जवाहरात के, अ, चूड़ी और पता नहीं क्या-क्या गहने पहनकर भगवान की पूजा अभिषेक और आहार दान कर रहे हैं, फिर वहाँ भी अशुद्धि होनी चाहिए थी। वहाँ जब अशुद्धि नहीं है तो ये धागे तो शुद्ध सूती धागे होते हैं, उसको गीला करने से उसकी शुद्धि हो जाती है। इसलिए इन विकल्पों को छोड़कर अपने जीवन की सुरक्षा, आगम की सुरक्षा, दोनों की सुरक्षा के लिए रक्षा सूत्र का पहनना आवश्यक है और पहना हुआ निकाले जरूरी नहीं है। और जब पाँच दिन आठ दिन कोई भी देश का कितना बड़ा से बड़ा प्रतिष्ठाचार क्यों ना हो, पर वह जब भी panchkalyanak आदि अनुष्ठान करते हैं, सिद्ध चक्र विधान भी करते हैं, तो आठ दिन पाँच दिन जब वही रक्षा सूत्र चलता है, जब वही जनेऊ चलता है, तो फिर आगे भी चलने में क्या दोष है? जब पाँच छः दिन अशुद्ध नहीं हो सकता, अशुद्ध तो फिर एक ही दिन में होना चाहिए था, शाम को ही हो जाना चाहिए था, पर वो अगर नहीं हो सकता है, उसको धागा गीला करके शुद्धि हो सकती है, तो महीने दो महीने साल भर भी पहना रहे, टूट नहीं रहा है तब तक पहना रहे, तो भी अशुद्ध नहीं हो सकता। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
आहार जी छात्रावास से सर्वज्ञ जैन अगले समीचीन विकल्प के लिए।
हे गुरुदेव, मेरी तरफ से मेरे पूरे विद्यार्थी और गुरुजनों की तरफ से आपके चरणों में बारंबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। हे गुरुदेव, मेरी जिज्ञासा है कि विद्यार्थी के जीवन का क्या कर्तव्य एवं क्या उद्देश्य होना चाहिए।
जो विद्यार्थी होता है वही आने वाला समाज, आने वाला देश और आने वाला धर्म है। इसलिए जैसे नीतिकारों ने कहा है, वह पांच लक्षणों से युक्त ही विद्यार्थी को होने की आवश्यकता है। काकचेष्टा बको ध्यान श्वान निद्रा तथैव च अल्पाहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षण। ये जो नीतिकारों ने पांच लक्षण विद्यार्थी के बताए हैं, वही वास्तव में विद्यार्थी का कर्तव्य और विद्यार्थी का उद्देश्य होना चाहिए। किसी भी प्रकार से मात्र करियर को बनाना इतना ही विद्यार्थी का लक्ष्य नहीं होना चाहिए। कहीं न कहीं अपने जीवन की, अपने सोच का जो बैरियर है, रुकावट है, उसको दूर करने का भी लक्ष्य उस विद्यार्थी को प्राप्त करना हो।
जैसे अभी मैं श्लोक कह रहा था, वहाँ नीतिकारों ने जो लिखा काक चेष्टा बको ध्यान, जैसे कौवा होता है उसकी चेष्टा होती है, तुरंत कहीं भी कुछ थोड़ी सी भी उसे आहट लगती है, तुरंत सावधानी से वह अपना स्थान छोड़ देता है। बको ध्यान यानी बगुले के समान ध्यान, कितना भी कितना भी कितना भी बाहर विपरीतता क्यों ना प्राप्त हो जाए, पर जो बगुला होता है वह एक टांग से जैसा मछली को पकड़ने के लिए ध्यान करता है, बिल्कुल वैसा ही विद्यार्थी को अपने पढ़ाई के विषय में सतर्क रहते हुए, अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित रहते हुए सतत कार्य करने की आवश्यकता है। क्योंकि जहाँ भी रहोगे कहीं ना कहीं वहाँ पर विसंगति, विसंगतियाँ, विषमताएं आती रहेगी, पर उन पर उनको दुर्लक्षित करते हुए अपने अध्ययन के प्रति ध्यान रखते हुए उस पर सदैव एकाग्रता से आगे बढ़ते रहना, यह बको ध्यान होता है। श्वान निद्रा, जैसे श्वान यानी कुत्ता निद्रा लेता है, वह इतनी इतनी सावधानी से निद्रा लेता है कि बहुत दूर से भी कहीं उसे कोई आहट सुनाई देती है तो तुरंत उसकी आँख खुल जाती। ऐसे ही विद्यार्थी को निद्रा तो लेनी चाहिए थकान मिटाने के लिए, पर मात्र उतनी सी ही निद्रा हो जिसमें आपका दिन भर का जो थकान है, दिन भर की थकावट है, वह दूर हो जाए। पर प्रमाद से युक्त होते हुए पढ़ते पढ़ते भी सो लेना, किताब लेकर ही सो जाना आदि कार्य उस विद्यार्थी के लिए उपयुक्त नहीं है। साथ में अल्प आहारी और गृह त्यागी, ये आप जो आहार जी में पढ़ रहे हैं ये वास्तव में विद्यार्थियों का ही लक्षण है। गृह में, घर में रहते हुए कभी कभी भी पढ़ाई नहीं होती, गृह का त्याग करते हुए ही कहीं अन्यत्र स्थानों में ही रहकर घर पढ़ाई विद्यार्थी की वास्तविकता होती है। और निद्रा कम आ जाए, पढ़ाई अच्छी हो जाए, इसलिए अल्प आहार ग्रहण करना जिससे प्रमाद कम हो, पढ़ाई में भी अच्छा लक्ष्य लगे, ऐसा ही कार्य उस विद्यार्थी को अपने जीवन के लिए करना चाहिए। फिर ये भी ध्यान रखना चाहिए कि आगे पहुंचकर हमें कौन सा फील्ड चूज़ करना है, हमें क्या बनना है, उसके प्रकार से ही उसी दिशा में ही पढ़ाई के लिए विशेषता देनी चाहिए। उसी में स्पेसिफिकेशन प्राप्त करने के लिए उस विषय को लेकर हमें ज़्यादा अभ्यास, ज़्यादा पढ़ाई भी करनी चाहिए। इन सभी का बात, इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए ही विद्यार्थी को अपने जीवन के उद्देश्य, अपने जीवन के लक्ष्य और अपने जीवन की सफलता के लिए पुरुषार्थ करने की आवश्यकता है। क्योंकि मात्र विद्या करियर बनाने वाली नहीं, अपनी सोच के बैरियर को भी मिटाने वाली होनी चाहिए। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
मनोज्ञ जैन, आहार जी गुरुकुल से अगले समीचीन विकल्प के लिए।
महाराज श्री, मेरा ये प्रश्न यह है कि महाराज श्री चरण स्पर्श क्यों करते हैं जबकि वह अभिषेक नहीं करते, और क्षुल्लक जी को अभिषेक करने की अनुमति क्यों है? नमोस्तु।
आगम में आचार्य भगवंत ने भगवान के अभिषेक और मुनिराजों को दान देते समय श्रावकों के लिए दो वस्त्र होना ये अनिवार्य कहा है। जिसके पास दो वस्त्र नहीं है वह मुनिराजों को आहार भी नहीं दे सकता और वह भगवान का अभिषेक भी नहीं कर सकता। क्योंकि क्षुल्लक जी दो वस्त्रधारी होते हैं, एक उनकी लंगोट और एक उनका दुपट्टा, इसलिए क्षुल्लक जी अभिषेक तो कर सकते हैं, पर मुनिराज के पास कोई वस्त्र नहीं होते और वस्त्र नहीं होते इस कारण से वे हमेशा ही शुद्ध रहते हैं, इसलिए कभी भी भगवान के चरण स्पर्श कर सकते हैं, पर अभिषेक करने की या दूसरे मुनिराज को आहार देने की आज्ञा मुनिराजों को नहीं होती। नियामक आवश्यक मात्र दो वस्त्र है। दो वस्त्र जो पहनता है वही आहार दे सकता है, वही भगवान का अभिषेक कर सकता है, इसलिए मुनिराज अभिषेक और आहार नहीं दे सकते, पर क्षुल्लक जी मुनिराज का, भगवान का अभिषेक भी कर सकते हैं और मुनिराजों को आहार भी दे सकते हैं। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
जय जन बंधुओं, हम सभी लाभ ले रहे थे लोकप्रिय कार्यक्रम सम्यक समाधान का। प्रतिदिन के भांति यह कार्यक्रम पाँच बज के तेरह मिनट पे यूट्यूब चैनल सुप्रभ उवाच के माध्यम से प्रसारित होता है। मुनिषी का नाम सुप्रभ और वाणी का पर्यायवाची नाम उवाच, सुप्रभ उवाच, यह नाम चैनल का है। आप यूट्यूब पे सुप्रभ उवाच सर्च कर सकते हैं एवं सर्च करके इस कार्य इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एवं उसका बेल आइकन प्रेस करें ताकि मुनिषी की अधिक जानकारी एवं जो सम्यक समाधान आदि आदि कार्यक्रम है उसकी जानकारी भी आपको उपलब्ध होती रहे। नोटिफिकेशन के द्वारा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। प्रतिदिन ठीक पाँच बज के तेरह मिनट पे यूट्यूब चैनल सुप्रभ उवाच के माध्यम से यही कार्यक्रम प्रतिदिन शाम को चार बजे aadinath TV channel के माध्यम से भी प्रसारित होता है। ठीक चार बजे aadinath TV channel के माध्यम से सम्यक समाधान उप-, उपलब्ध होता है। आप सभी लोग घर बैठे सूक्ति मुक्तावली इस ग्रंथ का स्वाध्याय करते हुए मुनिषी के वाणी का लाभ ले सकते हैं। प्रतिदिन दो बज के तीस मिनट पे ढाई बजे मुनिषी के प्रवचन aadinath TV channel के माध्यम से भी प्रसारित होते हैं। आप सभी लोग दोपहर को दो बज के तीस मिनट पे aadinath TV channel के माध्यम से भी मुनिषी के प्रवचन का लाभ ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मुनिषी के चरणों में कोटिशा नमोस्तु करते हुए आज के इस लोकप्रिय कार्यक्रम को यहीं पे विराम देते हैं। नमोस्तु, नमोस्तु, नमोस्तु।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे स्वर्गीय श्रीमान सेठ माणिकलाल उगरचंद शाह एवं स्वर्गीय श्रीमती विमल श्री माणिकलाल शाह की पुण्य स्मृति में पुत्र पुत्रवधू पौत्र पौत्री बेटी दामाद एवं समस्त शाह परिवार।